आगरा में सरवाधेत लोग प्रिये चैनल सी नियूस के एक को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें कोना संकत काल में गरीबों और असाहों की मदद करने के लिए भाजपाई वा मोर्चा के अद्धक्ष गरोब रजावत ने रुई के मंडी में सैकड़ों गरीब परिवारों को राशन किड़ बाटा ये वो लोग थे जिनके पास राशन कार्ड नहीं था इन में अब नवमोरे और प्रिशासन का बड़ा सही योग रहा जरा सफीद पुशाग पे मास्क लगाकर गरीबों को राशन किड़ बाट रहे इस वेक्ति को देखिए इस वेक्ति का नाम है गौरब रजावत गौरब रजावत भाशपाई वा मोर्चा के जिलाद देख्षें करोना के संकटकाल में इस यवानेता ने अपने और अपने परिवार की परवाह किये बिना गरीबों की मदद के लिए दिन रात लगा रहा इस बीच करोना के इस फाइटर को लोगों की मदद करने के प्रयास में चार घंटे से भी ज़्यादा नीद नहीं आई गौरब रजावत ने एक सुबीस लोगों को राशन केट बित्रित की और इसके हिसाब से हम यह एक सो बीस राशन केट आद वित्रड कर रहे हैं और इनके माद्यम से लोग माने मखुंतरी ने दुका है आत्मे नोर बनेंगे उसकी ब्राशन केट राशन केट राजिपाल के सिपुत्र अबनो मौरे और प्रशासन के सहयोग मिलने के बाद बाद अबनो मौरे की तरफ से 70 किट और प्रशासन के तरफ से 50 किट दी गई इसके साथ ही गरीबों के 120 दूद के पाउडर भी वित्रित किये गए गोरब अपने नेजी खर्चे से भी इस से पहले इस से पहले 2500 से ज्यादा लोगों को राशन किट बाद चुके हैं इस बारे में जौरब बहराशन पाने वाले गरीबों का क्या कुछ कहना है आईए सुनते हैं क्या कहनाथे इसके बारे में यह कहना चाहती हूं जो राशन पित्रित हो रहा है उसके लिए धन्यवाद हमारे मुखिर मंत्री अमानने प्रदान मंत्री नरेंदु मोटी जी के लिए जोनों है मतलब इतने आगे के लिए सुपधायां फिल्प्त कराई हैं जैसे के राशन जो गरीब लोगों को नहीं मिल पा रहा था जो अब मिल पा रहा है उसके लिए मैं मुख जाओंगे इनके लिए दंदवाद में राशन दिया खाने के लिए और कुछ नहीं कहना चाहूंगे गौरब रजावत ने उन लोगों को राशन बाटे हैं जिनके पास राशन कार्ड नहीं है ये सभी लोग केवल रूई के मंडी के ही नहीं है इसमें शेहर के कई शित्रों के लोग शामिल है इन पात्र लोगों को तप्ति धूप में जाकर ढूंडा गया उनको चिन्नित क्या जिसके बाद प्रशासन और राजपाल के सुपुत्र के सहयोग से राशन और दूद का पाउडर माटा गया ये सभी कोरोना वारियरस हैं जो अपने और अपने परिवार की परवा के बिना शेहर में चारों तरब घूम कर लोगों की मदद कर रहे हैं विनो जुनियर सी जागरा